Hello everyone, welcome to the Studyconcept. जैसा कि आपको जानकारी है कि MPPSC 2020 का नया सिलेबस आ चुका है और इस सिलेबस में कुछ परिवर्तन किए गए हैं, तो उसी के बारे में मैं आपको ये वीडियो आपके सामने लेके आया हूँ और इसमें मैं पूरी जानकारी दूँगा कि सिलेबस में क्या-क्या नया आया है और किस तरीके से इसमें अमेंडमेंट करके एक नया सिलेबस तैयार किया गया है। और इसमें कुछ परिवर्तन जरूर किए गए हैं और वो उसी के हिसाब से अपन को अब आने वाले एग्जाम्स के लिए जो 2020 में जुलाई में इसका नोटिफिकेशन आने वाला है उसके लिए तैयारी करनी पड़ेगी। तो चलिए मैं इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दूँगा और कहाँ-कहाँ पे कितने परिवर्तन आए हैं और किस लेवल की अपन को तैयारी करनी है उसके बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा और मेरे चैनल को आप लगातार देखिए, क्योंकि एमपीपीएससी के साथ साथ मध्य प्रदेश के अन्य एग्जाम्स की भी मैं तैयारी कराता हूँ, चाहे वो मध्य प्रदेश की अन्य जनरल एग्जाम्स हों, एमपीपीएससी के साथ साथ एमपीएसआई और जो अभी आने वाला है, और हेड कांस्टेबल की भी तैयारी मेरे इस चैनल के माध्यम से मैं करवा रहा हूं। तो आप मेरे वीडियोस को लगातार देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए ये MPPSC 2020 का जो सिलेबस है उसके बारे में मैं पूरी जानकारी आपको दूंगा। चलिए शुरू करते हैं। राज्य सेवा 2020 में लागू योजना एवं पाठ्यक्रम, ठीक है ना। तो राज्य सेवा की जो परीक्षा है उसमें जो पहला पॉइंट है वो पहला पॉइंट में कुछ परिवर्तन नहीं किया गया है। राज्य सेवा के जैसे पहले तीन चरण होते थे वैसे ही तीन चरण इसमें होंगे, ठीक है ना। पहला प्री होगा, ठीक है ना। प्री का जो पेपर होता है 200 अंक का वो होगा, इसमें ओ एम आर सीट दी जाएगी, इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया। उसके बाद में फिर जो सेकंड है वो है लिखित परीक्षा, ठीक है ना। इसके बाद में प्री में जो क्लियर होंगे उनको लिखित परीक्षा देनी पड़ेगी। उसके बाद में साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू होगा। तो राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा का जो पहला प्रश्न पत्र है वो पहले की तरह ही 2 घंटे का रहेगा और 200 अंक का रहेगा और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी पहले की तरह, ठीक है ना। कोई इसमें नया परिवर्तन नहीं लाया गया। दूसरा पेपर जो कि सेकंड होता है अभिरुचि का, ठीक है ना, जनरल एप्टीट्यूड का होता है 2 घंटे का, उसमें भी कोई परिवर्तन नहीं किया गया, वो भी 200 अंक का होगा और उसमें भी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। आगे देख लेते हैं। तीसरा पॉइंट इतना कोई उपयोगी नहीं है, सेम उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी है, आप इसको पढ़ सकते हैं, इसमें जानकारी जो दी हुई है, ठीक है ना। इसमें जो है मुख्य परीक्षा साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के आधार पर निर्मित होगी जो एलिजिबिलिटी होगी, ठीक है ना। उसके बाद में उसके बाद में चौथा अंक भी इसमें इतना ज़्यादा उपयोगी नहीं है। आगे चलते हैं, आगे जो दिया हुआ है, ठीक है ना, जैसे कि दूसरा पॉइंट है क्या, दो दो अंक के सभी प्रश्न होंगे, सिंपल है, पहले भी दो दो अंकों के होते थे। समय अवधि दो अंकों दो घंटे की होगी, बिल्कुल सही है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। चौथा पॉइंट भी सेम है, कोई परिवर्तन नहीं किया गया। पांचवें पॉइंट में भी कोई ऐसा परिवर्तन नहीं किया गया है, सेम है, आप इसको पढ़ सकते हैं पूरा।
ठीक है ना। इसके बाद में आगे चलते हैं। आगे में ऐसा क्या परिवर्तन है? आगे में दू, दूसरा पॉइंट जो दिया हुआ है वो संशोधित करने वाला दिया हुआ है। ऐसे प्रश्न जिसका मॉडल कुंजी में गलत उत्तर दिया गया है, ठीक है ना, और प्रश्न के वैकल्पिक उत्तरों में दूसरा सही उत्तर है तो उसको क्या संशोधित कर दिया जाएगा। ये तो ये ध्यान रहे, अगर इसमें जो मॉडल आंसर है उसमें गलत दे दिया गया है और उसके बाद में उसमें जो दूसरा ऑप्शन है वो सही है तो मॉडल आंसर में उसको अमेंडमेंट करके सही कर दिया जाएगा। ये है इसमें आपत्ति के आधार पर आ, के निम्नानुसार पाए गए प्रश्नों को प्रश्न पत्र से विलोपित किया जाए, यानी कि क्वेश्चन पेपर होने के पास बाद में कुछ परीक्षार्थी उसमें आपत्ति लगाते हैं और आपत्ति में पाए गए कि वो प्रश्न पत्र, वो प्रश्न में कुछ गलतियाँ हैं, कुछ प्रश्न गलत हो गए हैं, तो उन प्रश्नों को विलोपित यानी कि रिमूव कर दिया जाएगा। ये इसमें परिवर्तन कर दिया गया है। अच्छा, उसमें क्या-क्या किया गया है ये उसके बिंदु दिए हुए हैं। ऐसे प्रश्न जिसके दिए गए विकल्प में सही उत्तर ना हो, यानी कि उनमें से जो ए, बी, सी और डी ऑप्शन दिए होते हैं उसमें से कोई सा भी ऑप्शन सही नहीं है, गलत है, तो वो प्रश्न भी रिमूव कर दिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये एक ऑप्शन है। और उसके बाद में दूसरा पॉइंट क्या हुआ है, इस तरीके से हटा दिया जाएगा। दूसरा पॉइंट क्या है, ऐसे प्रश्न जिसका दिए गए विकल्प में एक या एक से अधिक उत्तर सही हो, एक और एक से अधिक उत्तर सही हो अथवा एक से अधिक विकल्प की सही उत्तर में पुनरावृत्ति की गई हो, यानी कि एक से अधिक उत्तर उसमें सही हो, तो वो भी प्रश्न इसमें आप रिमूव कर दिए जाएंगे। तो ये इसमें अमेंडमेंट किया गया है, यानी कि वो प्रश्न भी इसमें से रिमूव किए जाएंगे। प्रश्न के हिंदी तथा अंग्रेजी का जो अनुवाद है, ठीक है ना, हिंदी और अंग्रेजी है उसमें भिन्नता हो, दोनों में दोनों में अलग-अलग तरीके से दिया हो, तो वो प्रश्न भी इसमें रिमूव किए जाएंगे। तो ये इसमें परिवर्तन लाया गया है, यानी कि ये सारे प्रश्न जो कि बार-बार रिपीट हो रहे हैं या फिर उसमें क्वेश्चन गलत हैं, क्वेश्चंस के के ऑप्शंस में गलत हैं, तो वो सारे क्वेश्चन रिमूव कर दिए जाएंगे उसमें अगर आपत्ति लगाई गई है तो, ठीक है। तो ये इस तरीके से इसमें एक परिवर्तन लाया गया है। इसके अलावा इसमें ऐसे कोई परिवर्तन नहीं लाया गया है कि जो कि पिछली बार के अपेक्षा अलग हो। तो बाकी की सब चीज़ें बिल्कुल सेम है, सिर्फ इसके सिलेबस में थोड़ा सा परिवर्तन है, तो वो अपन देख लेते हैं पर सिलेबस में क्या-क्या नया आया है। तो ये है राज्य सेवा परीक्षा का सिलेबस है, ये पूरा का पूरा राज्य सेवा परीक्षा का ये पूरा सिलेबस है। आइए देखते हैं प्रथम प्रश्न पत्र जो पहला पेपर होता है जिसमें कि पूरा का पूरा तैयारी करनी पड़ती है, सारा पूरा का पूरा पढ़ना पड़ता है। तो इसमें मध्य प्रदेश में क्या परिवर्तन किया है देख लेते हैं। मध्य प्रदेश के इतिहास, संस्कृति और साहित्य के बारे में इसमें क्या क्या है, इसमें पॉइंट वार दिया हुआ है। मध्य प्रदेश का इतिहास देखिए, पहले भी इतिहास के बारे में जो महत्वपूर्ण घटनाएं थी और राजवंश हैं उनके बारे में पहले भी पढ़ना पड़ता था, अभी भी वही है। तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है, कोई नया नहीं है।
स्वतंत्रता आंदोलन में मध्य प्रदेश का योगदान, जी हाँ, ये भी पहले भी पूछा जाता था। मध्य प्रदेश की प्रमुख कलाएँ एवं स्थापत्य कलाकाएँ कलाएँ, ये भी वही पहले की तरह है, ठीक है ना। मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजातियाँ एवं बोलियाँ पहले भी इसको पढ़ाई करनी पड़ती थी, अभी भी पढ़नी पड़ेगी, तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। मध्य प्रदेश के प्रमुख त्यौहार, लोक संगीत, लोक कलाएँ और लोक साहित्य पहले भी पढ़नी पड़ती थी, तो ये भी सेम है। अच्छा, इसमें क्या है, मध्य प्रदेश की प्रमुख साहित्यकार एवं कला एवं उनकी कृतियाँ, ये भी पहले पढ़नी पड़ती थी, अभी भी इसमें भी कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। मध्य प्रदेश के प्रमुख धार्मिक एवं पर्यटन स्थल, पहले भी इसमें स्टैटिक जीके में पढ़ना पड़ता था, तो स्टैटिक जीके वैसा के वैसा है। मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजातियों का व्यक्तित्व, ठीक है ना, जनजाति एवं उनके व्यक्तित्व के बारे में ये भी परिवर्तन, इसमें ऐसा कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। हाँ, ये बात अलग है कि इसको एलोबरेट किया गया है, अलग तरीके से इसको बताया गया है। पहले उसमें इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं आता था सिलेबस, अब इसको डिटेल में स्पेसिफाई किया गया है, बस इतना ही इसमें किया गया है कि आपको पढ़ना किस तरीके से है, तो थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान लगा के अपन को अब मध्य प्रदेश को पढ़ना पड़ेगा। आइए देख लेते हैं सेकंड पॉइंट क्या है, भारत का इतिहास। भारत के इतिहास में कुछ परिवर्तन किया है कि नहीं। प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत का इतिहास, जी हाँ, ये पहले भी पढ़ते थे और अभी भी है, ठीक है ना। उसकी प्रमुख विशेषताएं, घटनाएँ एवं उनकी प्रशासनिक, सामाजिक एवं आर्थिक व्यवस्थाएँ, ठीक है ना। जो इतिहास में, मध्यकालीन इतिहास के समय में जो भी हुआ है, उनकी घटनाएँ, ठीक है ना, उनकी प्रशासनिक और सामाजिक व्यवस्थाएँ और आर्थिक व्यवस्थाएँ जो भी हुई हैं उसके बारे में पहले भी पढ़ते थे और अभी भी वैसे ही पढ़ेंगे। हाँ, ये बात है, इसको एलोबरेट किया गया है, ये ध्यान दिए, जितना भी है ज़्यादा ज़्यादा एलोबरेट करके ही ये सिलेबस बनाया गया है, जिसको कि आप स्पेसिफाई करके पढ़ सकें। 19वीं और 20वीं शताब्दी शताब्दी के सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन के बारे में इसमें एलोबरेट किया गया है। स्वतंत्रता संघर्ष एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, देखिए ये एक थोड़ा सा एक नया कंटेंट इसमें दिया हुआ है, थोड़ा सा नया, तो जिसको इसको डिटेल में थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा सा नया आया है, बाकी कुछ नहीं है, पढ़ा तो पहले भी होगा आपने, लेकिन इसको एलोबरेट किया गया है। स्वतंत्रता के पश्चात भारत का एकीकरण एवं पुनर्गठन, ये बिल्कुल नया है, ठीक है ना। स्वतंत्रता के पश्चात का जो एकीकरण हुआ, उसके पुनर्गठन हुआ, उसके बारे में पूरे भारत के बारे में इसमें अब अपन को पढ़ाई करनी पड़ेगी, तो ये एक नया पॉइंट इसमें आया है। अब आगे चलते हैं, आगे मध्य प्रदेश के भूगोल के में इसमें का कुछ परिवर्तन हुआ कि नहीं। मध्य प्रदेश के वन, जी हाँ, पहले भी पढ़ते थे, वनोपज, वन्यजीव, नदियाँ, पर्वत और पर्वत श्रृंखलाएं, पहले भी इसको पढ़ते थे मध्य प्रदेश के ऊपर, तो ये भी पहले से ही इसमें ऐड था, ठीक है ना। इसके ऊपर भी मैंने काफ़ी वीडियोस पहले भी बना चुके हैं, तो इसमें कोई ऐसा परिवर्तन नहीं किया है। मध्य प्रदेश की जलवायु पहले भी थी और अभी भी है। मध्य प्रदेश के प्राकृतिक एवं खनिज संसाधन ये भी पहले थे और अभी भी हैं। मध्य प्रदेश का परिवहन, यहाँ ये भी पहले पढ़ाया जाता था और अभी भी इसमें कंटेंट में दिया हुआ है। मध्य प्रदेश की प्रमुख सिंचाई और विद्युत परियोजनाएं ये भी पहले थी और अभी भी इसमें ऐड की हुई हैं, तो इसको एलोबरेट करके अलग से समझाया गया कि क्या-क्या आपको पढ़ना है। बाकी इसमें मध्य प्रदेश के भूगोल में ऐसा कुछ परिवर्तन नहीं किया गया। देखिए मध्य प्रदेश की कृषि, पशुपालन और कृषि पर आधारित उद्योग, ये भी एलोबरेट करके इसमें स्पेसिफाई किया गया है, जिससे कि आप पढ़ने में आपको आसानी हो कि आपको कंटेंट क्या-क्या पढ़ना है। तो मान के चलिए कि ये जो पेपर, ये जो सिलेबस दिया हुआ है, ये प्री के साथ-साथ आपको मेंस की भी तैयारी कराएगा। इस तरीके से आप इसको पढ़ पाएंगे, जिससे कि आपको मेंस में भी ज़्यादा दिक्कत ना हो, उस तरीके से आपको पढ़ना है, ठीक है ना। जिसका प्री में सिलेक्शन हो जाएगा उसको मेन में भी ये सारे कंटेंट काम कहीं ना कहीं पर आएंगे। आइए चौथा देख लेते हैं। चौथे में क्या है, भारत एवं विश्व का भूगोल। इसमें भारत और विश्व के भूगोल के बारे में क्या-क्या है, भौतिक भूगोल, भौतिक विशेषताएं और प्राकृतिक प्रदेश, ये भारत के बारे में है, ठीक है ना। प्राकृतिक संस्थान में वन, खनिज, जल, कृषि, वन्यजीव और राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य और सफारी, ये पहले भी अपन पढ़ते आए हैं और अभी भी वही सेम उस तरीके से इसकी स्टडी करेंगे। अगला है सामाजिक भूगोल, ठीक है ना। इसमें क्या संख्या, जनसंख्या संबंधी और जननांकीय, ठीक है ना, इसकी संबंधी जानकारी इसमें अलग से ये स्पेसिफाई किया हुआ है, ठीक है ना। तो ये एक अलग से नया डिटेल्स में दिया हुआ है। जनसंख्या की वृद्धि, आयु, लिंगानुपात, साक्षरता और आर्थिक गतिविधियां, ये एक नया कंटेंट इसमें डाला हुआ है सामाजिक भूगोल में। आर्थिक भूगोल में देख लेते हैं, आर्थिक भूगोल में क्या परिवर्तन है। प्राकृतिक एवं मानवीय संसाधन, उद्योग और यातायात साधन, ये एक नया कंटेंट इसमें आया है, पहले इसमें एलोबरेट नहीं था, तो ये एक अलग से नया आया है, इसको भी आपको पढ़ना पड़ेगा। विश्व के महाद्वीप, देश, सागर, महासागर, नदियां, पर्वत पहले भी पढ़ते थे और अभी भी हैं, तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। विश्व की प्राकृतिक संसाधन, ये भी अपन पहले पढ़ते थे और अभी भी इसमें पढ़ना है। परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत, जी हाँ, ये एक नया कंटेंट इसमें ऐड किया है, पहले नहीं था, तो इसके बारे में भी अपन को अब इसमें पढ़ना पड़ेगा, एक नया कंटेंट इसमें आया है। अगला है पांचवा, राज्य की संवैधानिक व्यवस्था, ठीक है ना। संवैधानिक जो व्यवस्था है वो राज्य के बारे में, आप देखिए मध्य प्रदेश के बारे में इसमें पूरी जानकारी मांगी गई है, इसको पढ़ना है अपने को। मध्य प्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था, राज्यपाल, मंत्रिमंडल, विधानसभा और उच्च न्यायालय। देखिए पहले अपन पढ़ते थे लेकिन इसको एलोबरेट नहीं था, इसमें अब एलोबरेट करके बताया कि आपको स्पेसिफिक राज्यपाल के बारे में पूरा डिटेल पढ़ना पड़ेगा, मंत्रिमंडल में क्या-क्या व्यवस्थाएं होती हैं, कैसे होती हैं, वो पूरी जानकारी लेनी पड़ेगी, विधानसभा की कैसे कार्रवाई की जाती है, क्या-क्या होता है, वो आपको पढ़ना पड़ेगा, और, और उच्च न्यायालय की सारी व्यवस्थाएं। तो ये एक प्रकार से मान के चलिए थोड़ा सा नया है, इसको, इसको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। और इसी तरीके से मध्य प्रदेश की त्रिस्तरीय पंचायती राज एवं नगरीय प्रशासन, ये पहले से ही था, ठीक है ना, तो ये पूरा ओल्ड है, तो इसको आपको पहले जैसे पढ़ते थे वैसे आपको पढ़ना पड़ेगा। पहले अपन पढ़ चुके हैं पंचायती राज और नगरीय व्यवस्था, जो कि तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन में है, तो इसमें ज़्यादा कुछ परिवर्तन नहीं किया गया, नया सिर्फ यही है, संवैधानिक व्यवस्था को एलोबरेट किया गया है। अब राज्य की अर्थव्यवस्था अलग से एक नया टॉपिक इसमें आ गया है, ठीक है ना। इसमें क्या जनांक, जननांकीय और जनगणना, ये एक नया बिल्कुल आया है। आर्थिक विकास के बारे में थोड़े से क्वेश्चंस पहले बनते थे और अब इसको एलोबरेट किया गया है, तो इसको भी डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। मध्य प्रदेश के प्रमुख उद्योग पहले पढ़ते थे अपन, अब इसको एलोबरेट किया गया है तो इसको भी अपन को अब थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। मध्य प्रदेश की जातियां, अनुसूचित जाति, जनजाति एवं राज्य की जन कल्याणकारी योजनाएं, योजनाओं के बारे में पहले अपन जानकारी लेते थे, लेकिन अब इसमें थोड़ा सा एलोबरेट, जैसे मैं बार बार कर रहा हूँ, एलोबरेट किया गया है। तैयारी को थोड़ा सा गहन रूप से अलग अलग डिफरेंट वे में थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। स्पेसिफिक तरीके से हर वर्ग को अपन को देखना पड़ेगा, चाहे वो कोई सा भी कंटेंट हो। थोड़ा सा एलोबरेट करके ही बताया गया है। पहले एलोबरेट करके नहीं बताते थे, एक ही माध्यम से पूरा बता देते थे, अब एलोबरेट किया गया, यानी कि मध्य प्रदेश से मान के चलिए तीस परसेंट क्वेश्चन मध्य प्रदेश के आएंगे, बाकी के सेवेंटी परसेंट अलग अलग जो जो इसमें कंटेंट दिया है उसमें से बनेंगे। तो मध्य प्रदेश को सबसे ज़्यादा इसमें रखा गया है, क्योंकि एमपीपीएससी है मध्य प्रदेश की ही ये सिविल सर्विसेज है, तो मध्य प्रदेश का कंटेंट इसमें ज़्यादा है। आइए देख लेते हैं छठवां क्या है। मध्य भारत का संविधान, शासन प्रणाली और अर्थव्यवस्था, इसको इसमें रखा गया है, ठीक है ना। अच्छा नया ये देखो बिल्कुल नया है, भारत भारतीय शासन अधिनियम 1919 और 1935, ठीक है ना। अंग्रेजों के टाइम पे जो अधिनियम बनाए गए थे 1935 में और 1919 में, ठीक है ना, उसको इसमें रखा गया है, बिल्कुल नया है ये, तो इसको भी आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। संविधान सभा पहले थी, इसमें एलोबरेट की गई है इसमें ये पूरी। और इसी तरीके से संघीय कार्यपालिका, राष्ट्रपति और संसद के बारे में इसमें एलोबरेट किया गया है, यानी कि इसके बारे में अब अपन को पहले थोड़ा सा पढ़ते थे, थोड़ा बहुत होता था, अब इसको गहन रूप में राष्ट्रपति की जो कार्यप्रणाली है, संसद की कार्यप्रणाली, राष्ट्रपति किस तरीके से कार्य करता है, ठीक है, संघीय कार्यपालिका क्या है और उसमें कैसे कार्य किया जाता है, उसके बारे में इसमें जानकारी अपन को अब पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। थोड़ा सा नया है ये। नागरिक मौलिक अधिकार, कर्तव्य और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, यानी कि नीति निर्देशक तत्व जो होते थे राज्य के, उसके बारे में इसमें अब जानकारी इसमें रखी गई है अलग से। संवैधानिक संशोधन एक नया कंटेंट है। संवैधानिक संशोधन जो हुए हैं, ठीक है, जितने भी संशोधन हुए हैं अनुच्छेदों में, वो सारी जानकारी इसमें अब नई आनी पड़ेगी, तो इसको भी अपन को अब डिटेल में पढ़ना है। स्पेसिफिक कंटेंट दिया हुआ है। सर्वोच्च न्यायालय और न्याय व्यवस्था, ठीक है ना, ये थोड़ा सा नया है। और संवैधानिक अर्थव्यवस्था, औद्योगिक विकास, विदेशी व्यापार, आयात और निर्यात, देखिए ये इसमें विदेशी व्यापार, आयात और निर्यात, ठीक है ना, ये पूरा का पूरा नया कंटेंट है, क्योंकि इसमें विदेशी आयात और निर्यात के बारे में, तो ये एक नया कंटेंट है, इसको भी इसमें पढ़ने की जरूरत पड़ेगी। बाकी भारतीय अर्थव्यवस्था और औद्योगिक विकास के बारे में क्वेश्चन पहले भी आते थे और अभी भी इसमें रखा गया है।
वित्तीय संस्थाएं, रिजर्व बैंक, राष्ट्रीयकृत बैंक, ये इसके क्वेश्चंस पहले भी बनते थे तो ये पूरा ओल्ड में ही है। लेकिन नया क्या आया है? नया आया है गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थाएं जो हैं, इसको नया लिया गया है, तो इनको भी इसमें जोड़ा गया है। सेबी और एनएससी के बारे में भी इसमें अब जानकारी अपन को रखनी पड़ेगी। सातवां है विज्ञान। इसमें विज्ञान को काफ़ी ज़्यादा एलोबरेट किया गया है, पहले इतना नहीं होता था, अब इसमें काफ़ी कुछ नया लाया गया है। क्या लाया गया देखते हैं। विज्ञान के मौलिक सिद्धांत बिल्कुल नए हैं, ये मौलिक सिद्धांतों के बारे में पढ़ना पड़ेगा, यानी कि पूरा साइंस में जो साइंस ऑफ पर्यावरण है, ठीक है ना, बायोलॉजी और अपना जो पर्यावरण है उसके बारे में पूरी जानकारी इसमें रखनी जरूरी है। क्या क्या पॉइंट है, पहला तो मैंने बता दिया, मौलिक सिद्धांत नया है बिल्कुल। भारत के प्रमुख वैज्ञानिक संस्थान, उनकी उपलब्धियां, उपग्रह और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। देखिए ये, ये तो पुराना है, पहले भी था और अभी भी थोड़ा सा सुधार लिया है, तो थोड़ा डिटेल में एलोबरेट किया गया है इसमें। पर्यावरण एवं जैव विविधता, ये बिल्कुल नया है, ठीक है ना, इसको भी अपन को अब नया तरीके से पढ़ना पड़ेगा। पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है, ये भी बिल्कुल नया है, इसको भी डिटेल में एलोबरेट किया गया है। पोषण आहार एवं पोषक तत्व, ये भी नया इसमें डाल दिया गया है। मानव शारीरिक संरचना, ठीक है ना, ये नया है बायोलॉजी के बारे में। मानव शारीरिक संरचना के बारे में पूरी जानकारी इसमें अपन को अब रखनी पड़ेगी एमपीपीएससी के एग्जाम में। कम से कम पाँच क्वेश्चन इसमें से अवश्य आएंगे जो कि पर्यावरण में होंगे। तो इस तरीके से एलोबरेट जरूर किया गया है, जो भी डिटेल में है कम से कम चार चार पाँच पाँच क्वेश्चन उसमें से एमपीपीएससी में अब बनने की संभावनाएं है हर स्पेसिफिक में। लेकिन मध्य प्रदेश में तीस परसेंट कंटेंट मान के चलिए मध्य प्रदेश का पूरा आएगा, बाकी अलग अलग उसमें पाँच पाँच सात सात छः छः क्वेश्चंस बनेंगे, ठीक है ना। कृषि उत्पाद तकनीकी, ये भी है। खाद्य प्रसंस्करण, फूड प्रोसेसिंग अलग से इसमें बना दिया गया है, ये भी नया है बिल्कुल। स्वास्थ्य नीति, स्वास्थ्य कार्यक्रम, ये भी नया है बिल्कुल। प्रदूषण, प्राकृतिक आपदाएं और प्रबंधन, ये बिल्कुल नया आया है, तो इसके ऊपर भी पूरी जानकारी है इसमें अब अपन को कवर करनी पड़ेगी। तो जितनी भी वीडियोस मैं लाऊंगा उसमें कहीं ना कहीं पे ये सारे कंटेंट मैं अब कवर करने वाला हूं, तो आप इनको भी मेरे माध्यम से आप इनकी जानकारी पूरी रख सकते हैं। मेरे चैनल के साथ में आप जुड़े रहें बिल्कुल। मैं इसके बारे में अब आने वाले समय में जो नोटिफिकेशन आने वाला है जुलाई में, तो इसके बारे में तैयारी में तैयारी कर दूंगा। आगे देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय जो जीके है, करंट अफेयर्स, ठीक है, ये है करंट अफेयर्स का पूरा सेक्शन। करंट अफेयर्स जो बनेगा उसमें अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय समसामयिक घटनाएं, उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया, वही का वही है इसमें। अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति एवं स्थान, बहुत महत्वपूर्ण घटनाएं, भारत मध्य प्रदेश के प्रमुख खेल संस्थाएं, खेल प्रतियोगिताएं और पुरस्कार, यानी कि अब इसमें खेल संस्थाएं सिर्फ एक ही में कंटेंट डाल दिया गया, अलग से स्पेसिफिक स्पोर्ट्स की जो जानकारी अलग से होती थी कंटेंट में वो नहीं है, अब पूरा का पूरा करंट अफेयर्स में ही पूछा जाएगा। पुराना जो पुरस्कार वगैरह है वो नहीं, करंट अफेयर्स में जो करंट की घटना है उसके पुरस्कार माले पूछे जाएंगे, ठीक है ना, उनकी खेल प्रतियोगिताएं पूछी जाएंगी, खेल संस्थाएं पूछी जाएंगी। बाकी कुछ इसमें अब अलग से स्पोर्ट्स का कंटेंट नहीं रखा गया है। नवा है सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, इलेक्ट्रॉनिकी सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, ठीक है ना, ये एक नया, ये, ये कंटेंट है, ये पहले भी था, ठीक है। रोबोटिक्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, ये एक नया कंटेंट इसमें जोड़ दिया गया है, इसके बारे में ये बिल्कुल नया है। बाकी साइबर सिक्योरिटी के क्वेश्चंस पहले भी बनते थे आईटी में, ई गवर्नेंस पहले ही आता था, ये, ये भी ओल्ड है, ठीक है। इंटरनेट, सोशल नेटवर्किंग, इसमें भी पहले क्वेश्चन आ चुके हैं, अभी पिछली एग्जाम में जो 12 जनवरी को हुआ उसमें भी आया है, ई कॉमर्स पे भी क्वेश्चन आया है, तो ये सब ओल्ड है। लेकिन नया जो आया है वो रोबोटिक्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, ये नया है। इलेक्ट्रॉनिक संचार एवं प्रौद्योगिकी, ये थोड़ा सा नया इसमें कंटेंट है, इसको पढ़ने की आवश्यकता इस बार पड़ेगी अपन को पूरी। दसवां है, देखिए क्या है, राष्ट्रीय प्रादेशिक संवैधानिक और सांविधिक संस्थाएं, ठीक है ना। अब ये इसमें काफ़ी कुछ एलोबरेट करके समझाया गया है और काफ़ी कुछ नया भी है। देखिए भारत का निर्वाचन आयोग, इसमें क्वेश्चन बनते थे लेकिन इसको अब स्पेसिफिक अलग से ही कंटेंट बना दिया गया। राज्य का निर्वाचन को अलग, अ, दिया गया है। संघ लोक सेवा आयोग, ठीक है ना, जो यूपीपीएससी है, यूपीएससी सॉरी यूपीएससी है, उसके बारे में भी जानकारी देनी पड़ेगी, ठीक है ना। और एमपीपीएससी, एमपीपीएससी के बारे में भी देखिए इसमें पूरी जानकारी। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा, ये बिल्कुल नया है, ठीक है ना। और नीति आयोग, इसके बारे में क्वेश्चन बनते थे लेकिन इसको अलग से स्पेसिफाई किया। मानव अधिकार, महिला आयोग, बाल संरक्षण, ये, ये इसमें महाना मानव अधिकार और महिला आयोग, महिला आयोग बिल्कुल नया है ये, ठीक है ना। लेकिन मानव अधिकार ये किसमें आता था, पहले सिविल संरक्षण अधिनियम जो आते थे, बैरक, बैरक एक्ट जो एक्ट थे, ठीक है ना, सिविल संरक्षण नियम, मानव अधिकार आयोग और अपना अनुसूचित जाति और जनजाति अधिनियम होते थे, ठीक है ना, 1989 के, 1989, 1955 और 1993 के जो सिविल संरक्षण अधिनियम और ये सब थे, ये अब इसमें हटा दिए गए हैं, इनको स्पेसिफाई कर दिया गया है अब। तो इस पे क्वेश्चंस नहीं बनेंगे, लेकिन इसके क्वेश्चंस को कंक्लूड तरीके से इसमें जरूर पूछा जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। तो आपका ये जो बैरक एक्ट है ये गया कहीं नहीं है, आया इसी के अंदर है। देखिए मानव अधिकार आयोग अगर इसमें आ गया है तो मानव अधिकार आयोग के जितने भी अधिनियम हैं, ठीक है ना, वो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के वो इसमें आ चुके हैं, बिल्कुल आप बिल्कुल नहीं छूटे इसमें। महिला आयोग, आयोग अलग से कर दिया गया है, बाल संरक्षण आयोग ये अलग से कर दिया गया है। देखिए अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग दिया गया है। जब अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग दिया गया है तो पक्की बात है अनुसूचित जाति जनजाति अधिनियम के कुछ ना कुछ एक्ट इसमें आए हैं, तो ये भी अलग से नहीं है, तो इसलिए इसको आप हटा नहीं सकते हैं, कहीं ना कहीं क्वेश्चन इसमें जरूर बनेंगे। पिछड़ा वर्ग आयोग ये बिल्कुल नया दिया गया है, ठीक है ना, ये बिल्कुल न्यू है कंटेंट, तो इस पर तैयारी करनी है। सूचना आयोग ये बिल्कुल नया है, ये सूचना आयोग बिल्कुल नया है। इसी तरीके से सतर्कता आयोग ये नया आया है। राष्ट्रीय हरित अधिकरण ये नया आया हुआ है। और, और क्या आया है, बाल संरक्षण आयोग। तो इसमें कुछ पॉइंट बिल्कुल अलग हैं, बाकी एक्ट को पूरी तरीके से हटाया नहीं गया है, इसको इसमें शामिल किया गया है, ठीक है ना। जैसे कि ये मानवाधिकार आयोग मैं बता चुका हूँ, अनुसूचित जनजाति ये भी आ, आ चुका है, और ये, ठीक है ना, तो ये सब चीज़ें इसमें जोड़ी गई हैं। बाकी ये नए हैं पूरे। राज्य निर्वाचन आयोग को उसमें जोड़ा गया अलग से स्पेसिफाई क्वेश्चन पे बनते थे लेकिन इतना डिटेल में नहीं। अब इसमें से भी कम से कम पाँच से सात क्वेश्चन इसके भी आने की संभावना है, ठीक है ना। प्रादेशिक, संवैधानिक और सांविधिक संस्थाएं इसके ऊपर, ठीक है। तो ये दस पूरे के पूरे जो सिलेबस के सिलेबस में सुधार किए गए हैं, इसके अनुसार अपन को पढ़ाई करनी है। और ध्यान रहे कि जितनी भी अब पेपर हैं वो इसी के अनुसार एमपीपीएससी के बनेंगे। इसके अलावा अगर अपन सेकंड पेपर में देखा जाए तो सेकंड पेपर में ऐसा कुछ परिवर्तन नहीं किया गया। द्वितीय प्रश्न पत्र में वही का वही है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं है। परिवर्तन जो किया गया है वो परिवर्तन सिर्फ फर्स्ट पेपर में किया गया है। फर्स्ट पेपर का जो कंटेंट है वो एलोबरेट किया गया है, इसलिए आपको इसी के रूप में तैयारी करनी है। मध्य प्रदेश एमपीपीएससी के लिए मेरा चैनल हमेशा तत्पर रहेगा और उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी क्रमबद्ध तरीके से इसके अनुसार वीडियो लेने लाऊंगा। आप मेरी वीडियोस को लगातार देखते रहें और समझते रहें। तो चलिए ये पूरा वीडियो अब मेरा समाप्त होता है, जिसमें कि मैंने मध्य प्रदेश के पूरे जो नया सिलेबस आया एमपीपीएससी प्री दो हज़ार बीस का, उसके अनुसार मैं आपको समझाने की कोशिश की है कि अपने को तैयारी किस तरीके से करनी है और क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा। तो मेरे चैनल के साथ में आप जुड़े रहिए। हर सब्जेक्ट के ऊपर जो मैंने इसमें बताया हुआ है, मध्य प्रदेश और भारत की जो संवैधानिक संस्थाएं हैं उसके ऊपर मैं वीडियोस अभी जल्दी चालू करने वाला हूं। उन सभी के ऊपर एक एक करके स्पेसिफिक कंटेंट लेके आऊँगा। तो मेरे चैनल के साथ में जुड़े रहिए और सारे वीडियोस इसी तरीके से देखते रहिए। तो मेरा ये वीडियो जो कि मध्य प्रदेश के MPPSC 2020 के सिलेबस के अकॉर्डिंग था वो मैं ख़त्म करता हूँ। प्री नोटिफिकेशन 2020 का जुलाई का बहुत ही जल्दी आपके सामने आएगा। पढ़ाई अभी से चालू कर दीजिए, क्योंकि अगर आपके एमपीपीएससी प्री 2019 में 65 प्लस मार्क्स नहीं आए हैं तो ये मान के चलिए कि आपको 2020 की तैयारी चालू कर देनी चाहिए और उसके लिए अभी से जुड़ जाना चाहिए। छः महीने बहुत हैं, छः महीने में आप एमपीपीएससी प्री 70 प्लस तक पहुंच जाएंगे अगर उसकी तैयारी मेरे अनुसार करेंगे। मैं आपको पूरा बताऊंगा कि कंटेंट कौन-कौन सा स्पेसिफिक रूप में पढ़ना है, तो तय है कि आपका 70 प्लस मार्क्स आएंगे मध्य प्रदेश में। तो चलिए इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करता हूं। जय हिंद, जय भारत।